हिंदी में कविता, कहानी, उपन्यास बहुत लिखे जा रहे हैं, लेकिन सच यह है कि इन सब की मृत्यु हो चुकी है। हालांकि ऐसी घोषणा नहीं हुई है और शायद होगी भी नहीं, क्योंकि उन्हें खूब लिखा जा रहा है। लेकिन हिंदी में अब सिर्फ JAI SHREEram और VANDE MATRAM और मुसलमानों का एक ही स्थान पाकिस्तान या कब्रिस्तान जैसी चीज़ें जीवित हैं। इस भाषा में लिखने की मुझे बहुत ग्लानि है। काश मैं इस भाषा में ना जन्मा होता। ये वक्तव्य है हमारे समय के महत्वपूर्ण कवि मंगलेश डबराल जी का। उन्होंने अपना ये वक्तव्य फेसबुक पर पोस्ट किया, साझा किया और उसके बाद उनके समर्थन और विरोध में प्रतिक्रियाओं की बाढ़ आ गई। यूं कहिए कि समर्थन से ज़्यादा विरोध में हिंदी जगत में एक पूरा हंगामा बरपा हो गया। इस सब पर बात करने के लिए हम आज आए हैं मंगलेश डबराल जी के पास। मंगलेश जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है NewsClick में। आपके एक वक्तव्य ने हिंदी जगत में काफ़ी बहस छेड़ दी है। आ, मैं कोई सवाल इस बारे में ना पूछते शुरुआत यहीं से करूंगा कि ये आप क्या कहना चाह रहे हैं। दरअसल ये अभिधा है, ये लक्षणा है और इसका अभिप्राय क्या है, इसकी कुछ वजाहत कीजिए। आपका पूरा वक्तव्य।
मेरे ख्याल से ये एक व्यंजना में कही गई बात है और व्यंजना जो कि साहित्य का एक बड़ा लक्षण है। अगर आप गौर से देखें तो इसमें कहीं भाषा, हिंदी भाषा का विरोध नहीं है, बल्कि उस साहित्य का विरोध है या उस साहित्य की आलोचना है या उस साहित्य पर एक शर्मिंदगी व्यक्त की गई है जो कि इस भाषा में लिखा जा रहा है, इसलिए कि वो साहित्य हमारी हिंदी में जो प्रदूषण फैल रहा है, जो JAI SHREEram, VANDE MATRAM, मुसलमान के एक ही स्थान कब्रिस्तान या पाकिस्तान, पाकिस्तान या कब्रिस्तान जैसे नारों से जो भाषा दूषित की जा रही है, उसका प्रतिकार करने, उसका प्रतिकार ये साहित्य नहीं कर रहा है। मूल रूप से ये चिंता उसमें है। और तो उसमें उस साहित्य के प्रति, उस साहित्य को लेकर के एक क्षोभ है या एक दुख है, एक क्रोध है कि वो साहित्य इन सब का प्रतिकार करने में, इन सब का प्रतिरोध करने में सक्षम क्यों नहीं हो रहा है। यानी ऐसा साहित्य नहीं लिखा जा रहा है कि जो कि इनकी काट कर सके, इस तरह के नारों की, इस तरह की मानसिकता की और इस तरह के प्रदूषण की। तो मूल रूप से ये है। और दुर्भाग्य ये है कि इसको बिल्कुल गलत परिप्रेक्ष्य में लिया गया। इसको लिया गया है कि जैसे ये हिंदी का विरोध हो रहा है या हिंदी का अपमान किया जा रहा है या हिंदी का तिरस्कार हो रहा है, बल्कि इसमें तिरस्कार नहीं है, बल्कि इसका उलट है कि हमारी हिंदी को ऐसा नहीं होना चाहिए।
नहीं होना चाहिए।
तो एक वाकई एक हिंदी का कवि जिसने मतलब इस भाषा को पूरा जीवन अपना दे दिया, वो कम से कम हिंदी का तिरस्कार तो नहीं करेगा। तो लेकिन आपकी जो इस बात पर बहुत लोगों को वो हुई कि काश मैं इस भाषा में ना जन्मा होता, ये जो एक पीड़ा है, ये पीड़ा इस हद तक क्या चीज़ें इतनी बिगड़ गई हैं कि ये इस पीड़ा इस हद तक पहुंच गई है?
देखिए, जैसा कि मैंने कहा कि व्यंजना में है ये, और एक आदमी क्षोभ में कुछ अतिरेक भी कह सकता है, लेकिन उसको मुझे लगता है प्रत्यक्ष मतलब यानी उसको फेस वैल्यू पे नहीं लिया जाना चाहिए, उसके निहितार्थों में जाना चाहिए कि एक व्यक्ति इस भाषा में फैलाई जा रही घृणा, सांप्रदायिकता और प्रदूषण, नफरत और और दूसरे का विरोध, दूसरों का विरोध, ये जो मानसिकता है, इसके बारे में मूल चिंता व्यक्त मूल चिंता व्यक्त की गई।
फिर भी लोगों का ये बहुत आपत्ति जो एक मुख्य रूप से रही कि वो हिंदी वालों का अगर कोई दोष भी है कि किन्हीं हिंदी वालों का, तो वो हिंदी भाषा को लेकर जिस तरह से, क्योंकि आपको पढ़ने वाले में एक सामान्य पाठक भी है, एक आ, एक विशिष्ट जन भी है, तो बहुत से लोग उसे अपने अपने अर्थों में लेंगे। तो जब एक हिंदी का कवि एक इस तरह की बात कहता है तो उनमें एक वो शायद जिसे कहते हैं परेशानी या पीड़ा उन्हें होती है, तो वो उसे किस तरह देखे?
मुझे लगता है एक बात तो मुझे लगता है साफ होनी चाहिए कि मैं जिस हिंदी की बात कर रहा हूँ वो उसका वर्तमान स्वरूप है। मैं उस हिंदी की बात नहीं कर रहा हूँ जिसमें प्रेमचंद ने लिखा, जिसमें निराला ने लिखा, जिसमें मुक्तिबोध, रघुवीर सहाय, कुंवर नारायण, शमशेर बहादुर सिंह, नागार्जुन, इस तरह के इस तरह के कवि व्यक्तित्व हुए, इस तरह के बड़े व्यक्तित्व हुए। मैं उस हिंदी के बारे में बात नहीं कर रहा हूँ और मैं उस हिंदी के बारे में बात कर रहा हूँ कि जो कि जो उसका वर्तमान रूप है वो अक्षम हो चुकी है इन सब का विरोध करने में, है ना। तो एक बात। दूसरी बात है कि देखिए, मैं पिछले लगभग 45 वर्षों से हिंदी में लिखता आ रहा हूँ। मैंने थोड़ा बहुत कविता लिखी, थोड़ा बहुत पत्रकारिता की, और ऐसा कैसे संभव है कि मैं जिस भाषा में लिखता रहा हूँ उसको मैं प्रेम न करता हूँ, उससे मैं प्यार न करता हूँ। लेकिन मेरा कहना यह है कि हम अपनी भाषा को एक सभ्य आचरण, सभ्य और मानवीय आचरण की भाषा बने रहने दें, हम हम उसे घृणित भाषा में न बदलें।
जी। जी बिल्कुल, जैसे चीज़ों के अर्थ बदल जाते हैं। अब जैसे हम राम राम या JAI SHREE RAM हम कहते थे, अब JAI SHREE RAM का अर्थ एक इतना चीख में बदल गया है, एक हथियार के तौर पर उसे इस्तेमाल किया जाने लगा कि अब आदमी कहे कि मैं JAI SHREE RAM ना कहूँ तो बेहतर है।
अभी ये ये अनेक बुद्धिजीवियों ने ये चिंता व्यक्त की है कि JAI SHREE RAM को एक वार क्राई, हाँ, एक बुद्ध का युद्ध का घोष बना दिया गया है।
जी। जी बेशक।
देखिए, मैं राम एक ऐसी व्याप्ति है जो कम से कम उत्तर भारत में तो एक तरह की व्याप्ति है, बहुत बड़ी व्याप्ति है। तो ये जो राम नाम का प्रत्यय है, ये, ये क्या है?
हाँ, JAI SHREERAM पहले कभी भी नहीं था।
जी, कभी नहीं था।
ये बाबरी मस्जिद के आसपास, बाबरी मस्जिद के ध्वंस से, से कुछ पहले संघ परिवार ने JAI SHREERAM कहना शुरू किया, उसके बजरंग दल के लोगों ने, शिवसेना के लोगों ने, और ये जो है बाबरी मन बाबरी मस्जिद के विध्वंस में ये अपने चरम पर पहुंच गया।
हाँ, कुछ पहले ही। जी जी बेशक।
हमारे यहाँ गाँव में, देहातों में, मेरे बचपन में राम राम कहा जाता था। आप वहाँ जाइए, आप तो तुम वहाँ जाओगे मेरे राम राम कहना भाई, राम राम भाई जी, हैं, अच्छा चलते हैं राम राम,
जी, राम राम, ये जय सिया राम कहने लगे।
या या जय सिया राम, जय जय सिया राम, वो भी भजनों में होता था, है ना।
हम्म।
तो यानी दो चीज़ें, एक तो श्री नहीं लगा था और दूसरा राम की सीता के बिना कोई अवधारणा नहीं थी, है।
श्री जी अवधारणा नहीं।
अभी पिछले दिनों संकट मोचन संकट मोचन मंदिर बनारस के महंत आ, आ, का मैं इंटरव्यू पढ़ रहा था।
जी
उन्होंने कहा कि श्री राम का की कोई अवधारणा एग्जिस्ट ही नहीं करती है, वो राम का राम का अस्तित्व तो सीता के बिना नहीं है।
बेशक।
तो जब भी आएगा सिया राम आएगा या सीता राम आएगा।
जी
पुराने साहित्य में सारा आप देख लीजिए, सीता राम सीता राम, प्रेमचंद की कई कहानियों में है ये। तो ये ये तो एक राजनीतिक नारा है, इसका किसी तरह की धार्मिकता से कोई संबंध नहीं है।
बेशक,
तो ये उसको जिस तरह पेश किया जा रहा है, ये कहा जा रहा है कि JAI SHREERAM तो अनादिकाल से हमारे साथ रहा है, ऐसा तो है नहीं, बिल्कुल नहीं है ऐसा।
बिल्कुल नहीं है।
तो राम राम से लेकर के और राम नाम सत्य तक कहीं भी श्री राम नहीं है।
जी। तो अब मैं मूल सवाल वहीं पर लौटता हूँ जो आपने चिंता जताई कि मैं इसलिए इस भाषा में मैं मतलब जो पीड़ा है आपकी कि वो हम इस समय समाज में जो दुश्वारियाँ, जो मुश्किलें, जो खराबियाँ पैदा हुई उसका हम प्रतिकार नहीं कर पा रहे। क्या वास्तव में ऐसा है पूरे साहित्य में?
मुझे ऐसा लगता है कि हमारे यहाँ हिंदी में पिछले बहुत समय से ऐसा साहित्य नहीं लिखा गया है जो कि हमारी जो हमारी जो भाषा है उस उसके सेकुलर कैरेक्टर में छेड़छाड़ करने से उसको जो बचा सके, छेड़छाड़ होने देने से, उसको हिंसा, धौंस, धमकी की भाषा बनने से बचाने के लिए जो कोई उपक्रम कर सके। देखिए, हिंदी अंग्रेजी में इन चीज़ों का बहुत विरोध हो रहा है।
जी, मैं यहीं आ रहा था कि जैसे हमने एक ये भी आपके वक्तव्य के समर्थन या विरोध में कहा गया कि भाई तमाम सभी भाषाओं में, सभी देशों में, सभी धर्मों में जो है दक्षिणपंथी प्रभाव या कट्टरता बढ़ रही है। तो क्या आप देख रहे हैं कि और भाषाओं में उसका प्रतिकार उस अनुपात में हो पा रहा है और हमारी हिंदी में नहीं हो पा रहा?
जहाँ तक मेरी जानकारी जहाँ तक मेरी जानकारी है, इस देश की दूसरी भाषाओं में हो रहा है।
जी जी
और लेकिन हिंदी में जब आपको ये समाज में सहिष्णुता का लोप हो रहा था, जब असहिष्णुता बढ़ रही थी, बुद्धिजीवियों की हत्याएं शुरू हो गई थी, उस समय बांग्ला के और लगभग 200 लेखकों ने एक बयान दिया, हिंदी के लेखकों ने कोई बयान नहीं दिया। या इसी तरह से या हिंदी या हिंदी के ज़्यादातर लेखकों ने इस बारे में कोई बयान नहीं दिया कि हिंदी के साथ ये जो दुर्व्यवहार हो रहा है इसको इस, इसके इसको इसका बंद किया जाए और इस तरह की भाषा का इस्तेमाल बंद हो। लेकिन जब इस देश के जो मुखिया हैं <clears throat> जब उस तरह की भाषा का इस्तेमाल करने लगे कि आ, आ, कि आ, आ, कि घर में घुस कर मारूंगा या इस तरह की ये देख लूँगा, इस तरह की भाषा का इस्तेमाल करने लगे तो बहुत चिंता होती है। और ये इस भाषा का ऐसी भाषा हिंदी में ही आ रही है, किसी और भाषा में नहीं आ रही है। तो आ, आप देखेंगे कि अभी जो चुनाव हुआ लोकसभा का, इसके बारे में मीडिया में बहुत ये छपा है कि ये सबसे गंदी भाषा में लड़ा गया चुनाव है, है ना। यानी इस इस चुनाव की जो भाषा है वो सबसे गिरी हुई भाषा थी।
जी, भाषा का जो स्तर हो गया था। जी।
तो ये ये ज़्यादातर हिंदी में ही हुआ, ये सारे बयान हिंदी में आए। तो क्या एक लेखक इस बारे में चिंतित न हो?
जी।
एक लेखक इस पर जो विचलित हो, हो।
हाँ। हाँ, तो उसे हिंदी की आलोचना समझ लिया जाए, जबकि वो हिंदी भाषा के गिरते स्तर पर अपनी पीड़ा व्यक्त कर रहा है।
अगर आप अगर आप हिंदी में इस तरह की फुहश और इस तरह की जो एक तरह की एक तरह की जो आक्रामक और गुंडई वाली भाषा का इस्तेमाल करते हैं, तो क्या ये भाषा का प्रदूषण है और क्या ये भाषा की गिरावट है? मेरा मानना है कि है।
जी, इसी भाषा में अब जो उदार लोग भी हैं, सहिष्णु लोग भी हैं, उन्हें भी एक गैंग का नाम दे दिया गया है, गिरोह, है ना?
जी हाँ, ये कहा गया कि अवार्ड वापसी गैंग, है ना।
हाँ, टुकड़े टुकड़े गैंग, अवार्ड वापसी गैंग।
हाँ, टुकड़े टुकड़े गैंग, बिना प्रमाण के टुकड़े टुकड़े गैंग के बारे में कोई प्रमाण नहीं है, है?
जी जी जी।
इसी तरह अवार्ड अवार्ड वापसी गैंग इस देश के प्रधानमंत्री तक इस्तेमाल करते हैं कि तो अब मेरा आशय ये है कि जब आप भाषा के अर्थों को भ्रष्ट कर देते हैं, जब आप उनमें मनमाने अर्थ भर देते हैं, जब आप एक शैतान को कहते हैं कि वो बहुत बड़ा इंसान है, तो आप क्या कर रहे होते हैं?
तो मैं वो दो सवाल जो मूल, जी
आप उस भाषा में के भीतर भ्रष्टाचार कर रहे होते हैं। भाषा का भी भ्रष्टाचार होता है, तो आप उस भाषा के अंदर भ्रष्टाचार कर रहे हैं।
जी, सिर्फ पैसों का भ्रष्टाचार नहीं, भाषा का भी।
और इसको लेकर के मेरी एक नागरिक के रूप में और एक हिंदी भाषी हिंदी भाषी नागरिक के रूप में और एक हिंदी भाषी लेखक के रूप में मैं उसके बारे में चिंतित हूँ। आखिर देखिए कि हिंदी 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 क्या है?
<coughs> हिंदी कोई बनी बनाई गोल मटोल चीज़ तो है नहीं, वो निरंतर विकासमान एक नदी की तरह प्रवहमान है, जिसमें बहुत सी धाराएं आकर के मिलती हैं। ये हिंदी भारतेंदु युग से लेकर के जिन जिन लोगों ने निर्मित की है, जिन जिन लोगों ने इसका व्यक्तित्व बनाया है, चाहे प्रसाद हो, चाहे भारतेंदु हो, ये कि चाहे प्रसाद हो, निराला हो, पंत हो, उस युग के पत्रकार हों, महावीर प्रसाद द्विवेदी और गणेश शंकर विद्यार्थी ऐसे दिग्गज, उसके बाद की जितनी लेखकों की पीढ़ियाँ आई, जितने भी हमारे देश के प्रमुख उपन्यासकार हुए हिंदी के, जितने भी प्रमुख कवि हुए, उन लोगों ने हिंदी को निर्मित किया है। समाज ने निर्मित किया है हिंदी को, लेकिन उन लोगों ने हिंदी उस समाज द्वारा निर्मित उस हिंदी को और भी समृद्ध किया है। और आज आज हिंदी जिस रूप में हमारे हमारे पास है, उसमें इन तमाम महान लेखकों का बहुत बड़ा योगदान है। तो <clears throat> हिंदी ऐसी कोई पूजनीय चीज़ नहीं है जिसमें कोई परिवर्तन न हुआ हो। हिंदी भी लगातार बदलती गई है और इसी तरह भाषाएं बदलती हैं, इसी तरह भाषाएं समृद्ध होती हैं। अगर उस भाषा की समृद्धि को कोई नुकसान पहुंचता है, अगर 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 कोई उसका खराश होता है, तो एक लेखक को इसकी चिंता करनी ही होगी। और ये कोई जी
जी, मैं वहीं आ रहा था दरअसल आपसे पूछने के लिए कि अभी हमने ये <clears throat> 2019 का चुनाव देखा, पर पहली बार इसमें हमने ऐसा देखा कि जो आप प्रतिकार की बात कर रहे हैं कि इस बार ये एक देखने को मिला कि लोगों ने नाम लेके अपना विरोध दर्ज कराया। हिंदी के बड़े या मतलब तमाम लेखकों ने, फिल्मकारों ने, कलाकारों ने, जितने मतलब जो जो वर्ग वैज्ञानिक, वो सभी भाषाओं के हैं वैसे, पर उसमें हिंदी के भी एक बड़े नाम सब रहे जिन्होंने अपना नाम का जोखिम मतलब जोखिम लेकर ये बताया लोगों को कि अब हम नफ़रत के खिलाफ वोट दें, हम इस देश के भाईचारे के लिए वोट दें, सौहार्द के लिए वोट दें। तो इस खतरे को उठाने के बावजूद क्या निराशा है कि हिंदी में प्रतिकार नहीं हुआ या नहीं हो रहा?
मेरे ख्याल से जितनी बड़ी भाषा हिंदी है, पचास करोड़ लोगों की भाषा है, उस पर प्रतिकार के जितने स्वर उभरने चाहिए थे वो नहीं उभरे। और हिंदी से कहीं अधिक प्रतिरोध प्रतिकार शायद पंजाबी में हुआ, बांग्ला में हुआ, मलयालम में हुआ, मेरा जहाँ तक अनुमान है। आप इसी से लगाइए अनुमान कि पंजाबी के एक साथ दस अत्यंत महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण लेखकों ने रातों रात अपने पुरस्कार लौटा दिए।
जी।
हिंदी में तो दो तीन लोगों ने लौटाए सिर्फ। हाँ, तो एक जबकि हिंदी इतनी बड़ी भाषा है और हिंदी हिंदी जो पट्टी है वो अनेक अर्थों में बड़ा बहुत ऐतिहासिक है। एक तो राजनीति के सूत्रधारों को पैदा करती रही है जिन्होंने इस देश पर राज किया, और वो सारे परिवर्तनों का केंद्र रही है, चाहे अठारह सौ सत्तावन से लेकर के आज तक आप आ जाइए।
जी।
और इसलिए उस पर एक बड़ी जिम्मेदारी बनती है। आ, उसकी वो आ, वो हमारे समाज का जो सेकुलर ताना बाना है, जो सामाजिक संस्कृति है, जो बहुवचन है हमारे
पर जैसे कट्टरता है, मैं देख रहा हूँ और दीगर भाषा समाज में भी तमिल के लेखक पेरुमल मुरुगन को भी अपने लेखक की मृत्यु होने की घोषणा करनी पड़ी। ये सब चीज़ें क्या हर भाषा में इस तरह की चीज़ें, ये खतरे बढ़ रहे हैं?
लेकिन वो एक उस व्यक्ति का क्षोभ था, है ना।
जी।
पेरुमाल मुरुगन ने, ने क्षुब्ध होकर के ये ये उसको एक घोषणा करनी पड़ी।
जी। जी।
तो आप ये घोषणा करें कि फलां की मृत्यु हो चुकी है और आप ये घोषणा करें कि मेरी मृत्यु हो चुकी है, इसमें मूल रूप से कोई अंतर नहीं है। इसके पीछे जो क्षोभ है, जो पीड़ा है, उसका उस वो एक ही है, भले ही उसका अभिव्यक्ति का रूप अलग अलग हो।
अलग अलग है।
हाँ, तो मेरे ख्याल से अगर हम ये देखें कि दुनिया के सभी लेखकों ने, सभी अच्छे लेखकों ने समय समय पर विरोध व्यक्त किया है और भाषा के, के, के भीतर किए जा रहे जो दुर्व्यवहार हैं, उसके साथ जो किए जा रहे किए जा रहे जो अनैतिक सलूक हैं, उनके खिलाफ आवाज़ उठाई है, अपने समय की समस्याओं को लेकर आवाज़ उठाई है और आ, अपने आ, अगर आपके यहाँ ऐसी शासन व्यवस्था है कि जो कि मनुष्य विरोधी लगती है, जो समाज में घृणा फैलाती है, आ, उसका हमेशा विरोध किया है।
जी।
तो तो मुझे लगता है कि आ, मैंने एक लेखक के नाते और एक नागरिक के नाते अपनी जिम्मेदारी निभाई है।
जी। आ, पर ये बहुत अजब इन दिनों हो रहा है कि जैसे आपने एक लेखक के नाते जिम्मेदारी उठाई और लोग उस पर टूट पड़े उसे बिना उस बात को। जैसे अभी हम देख रहे थे कि आ, कुछ उनचास हस्तियों ने फोर्टी नाइन हस्तियों ने उनचास हस्तियों ने आ, कुछ अपनी चिंताएं जाहिर की, तो उस उन चिंताओं में सहयोगी या साझा करने के बजाय बासठ हस्तियां एक काउंटर अटैक के लिए आ गई। एक अजीब सा ये माहौल आप देख रहे हैं।
असल में क्या है, देखिए हमारे देश में जो इस समय सत्ता राजनीति है उसका बुनियादी विश्वास है विभाजन पर। समाज को विभाजित कर दीजिए, लेखकों, बुद्धिजीवियों, कलाकारों को विभाजित।
देखिए, एक में यही मुझे आ, आपकी बात से आया कि समाज उसका एजेंडा जो है, पर उस पर सारे नारे और जुमले तो इतने अच्छे अच्छे हैं, वो इसी भाषा का इस्तेमाल कर रहा है, सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास। तो क्या ये हमारा ये भाषा का दुरुपयोग है?
देखिए ऐसा है, मैं मैं आपसे मैंने आपसे मैं मैं मैंने मैंने शुरू में जो कहा था कि आप भाषा के अर्थों को जब आप बदल देते हैं, भाषा को च्युत कर देते हैं उसके अर्थों से, वास्तविक अर्थों से, विपर्य उसमें पैदा कर देते हैं कि जो भाषा आप बोल रहे हैं दरअसल वो नहीं, उसका अर्थ वो नहीं है, है ना, उसका अर्थ वो वो, वो नहीं जो उसका अर्थ होना होना चाहिए था।
ये भाषा का भ्रष्टाचार इसी को कह रहे थे आप शायद। जी। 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 वो नहीं।
यानी मसलन अगर आप दिन कहते हैं तो हो सकता है रात हो रही है। अगर इतना अंतर आ गया है भाषा और उसके और उसके अर्थ में इतनी ज़्यादा दूरी आ चुकी है, तो यही होगा। जैसा कि मैंने ये कहा कि एक एक
जैसे आज़ादी के नारे को भी देशद्रोह का नारा बना दिया गया।
एक जो नेता को जब आप ये कहेंगे, ये एक जो है हैवान किस्म के, शैतान किस्म के नेता को आप ये कहेंगे कि बहुत बड़े इंसान हैं, तो आप यही तो कर रहे हैं ना कि आ, आप भाषा के को उसको अर्थों से हटा हटा करके दूसरे अर्थों में इस्तेमाल कर रहे हैं, है ना।
जी।
तो ये जो जितने भी नारे हैं, सबका साथ, हम सबका विकास है, ज़मीन पर हम देखते हैं ऐसा तो है नहीं।
अच्छे दिन। <laughs>
ज़मीन पर विभाजन बढ़ रहा है, आप अल्पसंख्यकों को, दलितों को लगातार आप लगातार आप जो कोने में ढकेल रहे हैं, अंधेरे कोने में धीरे धीरे प्रोसेस चल रही है। असम में क्या हो रहा है? असम में आप जो विदेशी विजातीय के नाम पर आप अपने ही लोगों को निकाल बाहर कर रहे हैं, है ना। तो ये ये जो ये इस समय विपर्यों का युग है, तो सब कुछ विपर्यस्त हो गया है, सब कुछ उलट पुलट गया है, और एक लेखक ऐसे में जो है वो उसका चीखने के अलावा उसके पास कोई काम नहीं है।
तो आ, मंगलेश जी आ, इसका समापन भी मैं अपने किसी बात से नहीं करूंगा। मैं चाहूँगा कि अब इस पूरी बातचीत का समापन भी आप ही अपने एक वक्तव्य से करें। आ, एक आखिरी आपका वक्तव्य, कमेंट।
आखिरी वक्तव्य के रूप में क्या कहूँ, असल में ये कहा जा रहा है कि हिंदी एक पूजनीय चीज़ है और हिंदी के हिंदी के बारे में कुछ भी कहना उसका अपमान करना है, भले ही उसमें बहुत प्रदूषण बढ़ गया हो, लेकिन जब समाज में प्रदूषण बढ़ जाता है तो आप उसको दूर करने की चिंता व्यक्त करते हैं, है ना, उसका उपाय करते हैं कैसे दूर होगा। तो तो मतलब हिंदी ऐसी कोई ये कहा जा रहा है कि हिंदी जननी है, जननी का अपमान है। तो अव्वल तो एक बात यह है कि हिंदी के मेरा उन लोगों से ये कहना है कि वो हिंदी को एक सभ्य मानवीय आचरण की भाषा बनाएं, उसको अपने आचरण में उतारें, उसको पूजनीय बनाकर रखने से शायद मुझे कहीं बेहतर ये ये, ये होगा। एक बात। दूसरी बात यह है कि कि अगर कोई कुछ गलत करता है, अगर कोई गलती है तो आप, मैं आपको रामायण महालवी की वाल्मीकि रामायण का प्रसंग एक जो सुनाता हूँ कि भरत केकई के बेटे हैं और केकई जो है वो कोप भवन में जा कर के ये ये ये, ये, ये मांगती है कि राम को वनवास दिया जाए और भरत शासन करेगा। तो भरत उस समय वहाँ नहीं है, तो भरत जब लौटता है तो तो वो अपनी माँ को कुछ भला बुरा कहता है कि तुमको ये नहीं करना चाहिए था और ये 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 है। तो तो भरत अपनी माँ की बात मानने की बजाय भरत वहाँ जाते हैं राम के पास और उन जब राम वापस आने को तैयार नहीं होते हैं तो उनकी खड़ाऊँ लाते हैं और खड़ाऊँ सिंहासन पर रखते हैं और खड़ाऊँ पर जो है सिंहासन सिंहासन पर खड़ाऊ का राज होता है, यानी राम के खड़ाऊ राज कर रहे हैं वहाँ, हाँ?
खड़ा करा जी।
तो इस तर्क से भरत चाहते तो ये कह सकते थे कि वो तो मेरी माँ है, मैं उसके विरोध में कैसे जा सकता हूँ, मैं जननी का अपमान कैसे कर सकता हूँ। तो लेकिन भरत ने ये बात स्वीकार नहीं की। तो क्या हमारा रवैया भी ऐसा ही नहीं होना चाहिए जो कि भरत का रवैया था कि अगर कुछ आपकी पूज्य वस्तुएं अगर कुछ उनमें कुछ गड़बड़ दिखाई देती है तो आप उसकी ओर उसकी इशारा करें।